Secret Superstar Hindi movie समीक्षा। Secret Superstar 2017 की भारतीय हिंदी भाषा की musical drama film है, जो Advait Chandan द्वारा लिखित और निर्देशित है और स्टूडियो Aamir Khan Productions के तहत Aamir Khan और किरण राव द्वारा निर्मित है। film में Zaira Wasim, Aamir Khan, Meher Vij और Raj Arjun हैं। film एक किशोरी लड़की की आने वाली उम्र की कहानी बताती है, जो एक गायिका बनने की इच्छा रखती है, जो niqab के साथ अपनी पहचान छिपाते हुए YouTube पर वीडियो अपलोड करती है और अपनी मां, पिता और गुरु के साथ अपने संबंधों की कहानी बताती है। यह film नारीवाद, लैंगिक समानता और घरेलू हिंसा सहित सामाजिक मुद्दों से संबंधित है। film को समीक्षकों से समग्र रूप से सकारात्मक समीक्षा मिली। वसीम ने असाधारण उपलब्धि के लिए राष्ट्रीय बाल पुरस्कार जीता। Secret Superstar को तिरसठवें फिल्मफेयर पुरस्कारों में 10 नामांकन प्राप्त हुए, जिनमें सर्वश्रेष्ठ film चंदन के लिए सर्वश्रेष्ठ निर्देशक, वसीम के लिए सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री और खान के लिए सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेता शामिल हैं। इसने तीन फिल्मफेयर पुरस्कार जीते, जिनमें वसीम के लिए सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री, आलोचक विज के लिए सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेत्री और मेघना मिश्रा के लिए सर्वश्रेष्ठ पार्श्व गायिका महिला शामिल हैं। दंगल के बाद यह film वसीम और खान के बीच दूसरा सहयोग है। Secret Superstar दुनिया भर में अब तक की सबसे अधिक लाभदायक फिल्मों में से एक बन गई। यह film महिला नायक के साथ सबसे ज्यादा कमाई करने वाली भारतीय film, 2017 की सबसे ज्यादा कमाई करने वाली हिंदी film, दुनिया भर में नौवीं सबसे ज्यादा कमाई करने वाली भारतीय film, अब तक की छठी सबसे ज्यादा कमाई करने वाली हिंदी film और दूसरी सबसे ज्यादा कमाई करने वाली भारतीय film है। विदेश में चीन में यह 2018 की पांचवीं सबसे ज्यादा कमाई करने वाली विदेशी film है और दंगल के बाद दूसरी सबसे ज्यादा कमाई करने वाली गैर अंग्रेजी विदेशी film है। इंसिया मलिक एक पंद्रह वर्षीय लड़की बड़ौदा में अपने मुस्लिम परिवार के साथ रहती है। उसकी मां नजमा, उसका भाई गुड्डू, उसकी दादी और उसका अपमानजनक पिता फारूक, जो अक्सर अपनी पत्नी को पीटता है। इंसिया को गाने का बहुत शौक है, जिसका समर्थन उनकी मां करती हैं, लेकिन उनके पिता उनके गायक बनने के सपने के खिलाफ हैं।
वह नकाब पहनकर एक गाना रिकॉर्ड करती है ताकि फारूक उसकी पहचान का पता न लगा सके और नजमा द्वारा उपहार में दिए गए लैपटॉप का उपयोग करके Secret Superstar के नाम से YouTube पर वीडियो अपलोड कर देती है। वह रातों रात सनसनी बन जाती है और मुंबई के एक प्रतिभाशाली लेकिन दिखावटी संगीत निर्देशक शक्ति कुमार का ध्यान आकर्षित करती है। वह इंसिया से एक गाना रिकॉर्ड करने का अनुरोध करता है, लेकिन वह मना कर देती है क्योंकि वह उसके बारे में बहुत सारी नकारात्मक समीक्षा सुनती है। अपने खराब शैक्षणिक ग्रेड के कारण फारूक ने अपने गिटार से सभी तार तोड़ दिए। अगली रात यह पता चलने पर कि नजमा ने इंसिया का लैपटॉप खरीदने के लिए एक कीमती हार बेच दिया, फारूक ने उसकी पिटाई की और इंसिया को लैपटॉप बाहर फेंकने के लिए कहा। इंसिया को इतना गुस्सा आता है कि वह लैपटॉप छीन लेती है और उसे बालकनी से नीचे गिरा देती है और वह सड़क पर गिरकर चकनाचूर हो जाता है। कुमार के लिए एक गाना रिकॉर्ड करने के लिए स्कूल से भागने के बाद वह एक निश्चित पार्टी गीत गाने में असमर्थ है। इंसिया यह बात कुमार को बताती है और वह बताता है कि यह एक रीमिक्स है। वह उसे मूल संस्करण के बारे में बताता है जिसे 10 साल पहले लॉन्च किया गया था। मूल गीत गाने के बाद उसकी प्रसिद्धि बढ़ती है और उसे सर्वश्रेष्ठ महिला गायिका के लिए नामांकित किया जाता है। इंसिया ने कुमार को अपनी पूर्व पत्नी के वकील के साथ बैठक की व्यवस्था करने के लिए राजी किया। वकील नजमा के हस्ताक्षर के लिए तलाक के कागजात तैयार करता है और उन्हें इंसिया को देता है। इंसिया अपनी मां को तलाक के कागजात पर हस्ताक्षर करने के लिए देती है, लेकिन उसकी मां गुस्से में इंसिया की इस मांग को खारिज कर देती है कि उसके माता-पिता तलाक ले लें। इंसिया अपनी मां से निराश हो जाती है, लेकिन बाद में उसे माफ कर देती है जब उसकी दादी बताती है कि कैसे नजमा ने इंसिया को जीवित रखने के लिए संघर्ष किया। फारूक को रियाद में नौकरी की पेशकश की जाती है और वह इंसिया को बताता है कि वह उसकी शादी अपने दोस्त के बेटे से कराने की योजना बना रहा है। निराश होकर इंसिया ने गायन का अपना सपना छोड़ दिया और अपना YouTube चैनल हटा दिया। फारूक ने इंसिया की परीक्षा के आखिरी दिन उनके जाने की पुष्टि की। हवाई अड्डे पर फारूक ने इंसिया के गिटार केस को देखा।
मामले के लिए अतिरिक्त शुल्क का भुगतान करने को तैयार नहीं होने पर वह मांग करता है कि इंसिया गिटार को निकटतम कूड़ेदान में फेंक दे। शुरू में अपनी भावनाओं पर काबू रखने के बाद नजमा अंततः अपने लिए खड़ी हुई और साहसपूर्वक विरोध किया। फिर नजमा तलाक के कागजात खोलती है, उन पर हस्ताक्षर करती है और उन्हें फारूक के हाथों में सौंप देती है। नजमा फारूक की मां इंसिया और गुड्डू की दादी को अलविदा कहती है और अपने बच्चों के साथ हवाई अड्डे से बाहर निकल जाती है और फारूक चिल्लाता और हवाई अड्डे के सुरक्षा दरवाजे के पीछे अपनी मुट्ठियां मारता है। नजमा एक अजनबी का सेलफोन उधार लेती है और इंसिया से कुमार से संपर्क करने के लिए कहती है। तीनों अंतः पुरस्कार समारोह में पहुंचे जहां इंसिया को सर्वश्रेष्ठ महिला गायिका के लिए नामांकित किया गया। दुर्भाग्य से इंसिया पुरस्कार नहीं जीत पाई, लेकिन विजेता मोनाली ठाकुर इंसिया को यह पुरस्कार देने की पेशकश करती है, यह मानते हुए कि वह इसकी असली हकदार है। कुमार खड़े होते हैं और दर्शकों के बीच इंसिया की उपस्थिति की ओर ध्यान दिलाते हैं। एक बार मंच पर इंसिया ने अपनी असली पहचान बताई और अपना पुरस्कार अपनी मां को समर्पित किया और उसे सच्चा Secret Superstar घोषित किया क्योंकि नजमा ने इंसिया के जन्म से पहले ही उसका समर्थन किया था और उसके लिए लड़ाई लड़ी थी। स्क्रीन पर film माताओं और मातृत्व को, को समर्पित एक संदेश फीका पड़ जाता है। बाद में शक्ति ने YouTube पर इंसिया को समर्पित एक घटिया पार्टी गीत जारी किया।